हेलो फ्रेंड्स कैसा हो अगर आप रोज के 45 रुपे इंवेश्ट करके 25 लाग रुपे का केपिटल बना ले तो ये चीज पोसिबल है और वो है LIC की जिवनादन पॉलिसी के साथ में तो चलिए इसको हम थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं किस परकार आप ये पेमेंट जमा कर सकते हैं हर व्यक्ति अपनी कमाई में से कुछ न कुछ बचत आवश्चा करता है और वो एक जगह इन्वेश्ट करता है जहां पर उसे बाद में जो एक मोटा फंड है वो एकटा हो जाए पेसा भी सुरक्षित रहे है इस मामले में देश की सबसे बड़ी बीमा कमपनी LIC की उपलब दे उनमें से एक पोलीशी है जिसका नाम है जिवन आन्न पोलीशी उसमें आप ये काम कर सकते है तो सबसे पहले जानते है कि आखिर इस पोलीशी में क्या कर साबीत हो सकता है एक तरह से ये ट्रम प्लान की तरह ही है जितने समय के लिए आपकी पोलिसी है आप उतने समय तक प्रेमियम का बुपतान कर सकते हैं इस स्किम में पोलिसी दारक को एक नहीं बलकि काई मेचुरिटी बेनिफिट मिलते हैं LIC की इस स्किम में कम से कम एक लाग रुपे का समेशोड होता है जबकि मेकसिमम की कोई लिमिट ताई नहीं होती तो चलिए देखते हैं कि किस परकार आप रोज के 45 रुपे जमा करके 25 लाग रुपे बना सकते हैं ये लाइसी जीवन आनन पोलिसी में आप करीब 1358 रुपे हर माईने जमा करके 25 लाग रुपे का फंड जमा कर सकते हैं इसे परती दिन के हिसाब से देखें तो आपको 45 रुपे हर रोज बचाने होगे ये सेविंग आपको लोग टर्म के लिए करने होगी इस पोलिसी के तहट अगर आप 45 रुपे की रोज बचत करते हैं और 35 साल के लिए निवेश करते हैं तो इस स्किम की मेचुर्टी पूरी होने के बाद आपको 25 लाग रुपे की रकम मिलेंगी सालाना आधार पर आपके दुवारा बचाएगे रकम को देखें तो आप खरीब 16,300 रुपे आप पर येर बचाएंगे इस पोलिसी में आपको डबल बोनस से ज्यादा फाइदा होता है हर साल आप 16,300 रुपे का निवेश आप LIC जिवन आनन में करते हैं तो कुल मिलाकर आपकी 5,600,500 रुपे होगी जो जमाराशी होगी वो अब पोलिसी टर्म के मुताबिक इसमें बेसिक समेश और 5,000,000 रुपे का होगा जिसके साथ मेचॉर्टी पीरेट के बाद आपको इस रकम में रिवीजनरी बोनस 8,600,000 रुपे और फाइनल बोनस 11,500,000 रुपे जोड़ कर दिया जाएगा LIC की जिवन आनन पोलिसी में दो बार बोनस दिया जाता है लेकिन इसके लिए आपके पोलिसी 15 साल की होनी ज़रूरी है इस पोलिसी में आप देखे तो आपको कोई टेक्स की चूट नहीं मिलती है बारतिय जिवन बिमानी गम की जिवन आनन पोलिसी लेने वाले पोलिसी ओल्डर को इस योजना के तद किसी भी तरह की टेक्स चूट का लाप नहीं दिया जाता है हाले कि benefits फर गोर करें तो इसमें आपको चार तरह के riders मिलते हैं इसमें accidental death and disability rider, accidental benefit rider, new term insurance rider और new critical benefit rider शामिले तो ये थी इस policy की कुछ खास बात हैं आशा करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आए होगा comment करके बताएं कि आप कौन सी policy खरीदना चाहते हैं या फिर आपने अभी कौन सी वाली policy खरीद रखी है वो भी आप comment करके जरूर बताएं